So very good morning to all of you. आज हम लोग ज्योमेट्री में Equilateral Triangle देखेंगे और इनफैक्ट एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखेंगे and I assure you all कि, uh, it will make questions very simpler. Okay, खैर, एक Equilateral Triangle का बेसिक फॉर्मेट कुछ ऐसा होता है, a triangle in which all these three sides are equal. Okay, मतलब अगर ये ए है, ये ए, तो ये भी ए होगा। दूसरी खास बात कि ये 60 डिग्री होता है, ये भी 60 डिग्री होता है और ये भी 60 डिग्री होता है। Let us suppose this A B C एक triangle. Okay, there are number of concepts जिस पर हम लोग अर्लियर बात कर चुके हैं। जैसे we have, uh, we have seen earlier कि अगर इसका एक हम परपेंडिकुलर इस तरह से गिराते हैं, let us suppose this is a perpendicular, तो ये परपेंडिकुलर ही मीडियन भी होगा। इस पर हम लोग एक डेडिकेटेड लेक्चर देखे हैं, आप काइंडली रेफर कर लेना। ये एंगल बाइसेक्टर भी होगा और ख़ास बात ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी होगा। This is an exception for equilateral triangle, इसका हम लोग पूरा डिटेल्ड प्रूफ के साथ देखे थे। खैर, दैट मीन्स कि अगर एक लाइन इस तरह से हम परपेंडिकुलर गिराते हैं, या आप मीडियन कह लो या एंगल बाइसेक्टर कह लो या फिर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कह लो, ये चारों एक ही है। खैर, अब अगर हम केवल ये शेडेड पोर्शन को अलग कर दें और इसको थोड़ा सा जूम करके यहां पर दिखाएं, just see the beauty of geometry. मतलब एक Equilateral Triangle का हमने कट सेक्शन बाहर निकाल दिया। Okay, needs a high level of understanding, try to understand. Let this point be D, ये आपका यहाँ से यहाँ तक ए था, तो ये अब ट्राइंगल बन गया ए, डी और C. Okay, I hope, I hope initial lectures अगर आप किसी भी ट्राइंगल का देखोगे, आई मीन जो हम लोग देखे हैं, तो किसी भी ट्राइंगल में अगर ए बी सी कुछ ऐसा है तो ए के उल्टे साइड पर ए होता है, बी के उल्टे साइड पर बी होता है, सी के उल्टे साइड पे सी होता है। और यहाँ पर हम लोग साइन रूल अप्लाई कर सकते हैं। साइन रूल कहता है A by sine A is equal to B by sine B is equal to C by sine C which is equal to 2r, and this r is your circumradius. Fine. अगर ये वाला लॉजिक हम यहाँ पर अप्लाई करें तो आप देख पा रहे होंगे ये वाला एंगल है सिक्सटी, 60 डिग्री, ये एंगल है 90 degree, 90 plus 60 150, that means ये वाला बट ऑब्वियस है 30 डिग्री का एंगल होगा। ओके, अब अगर ये आपका ए के उल्टे साइड पर ए, सी के उल्टे साइड पर सी, और चलो यहाँ पर हम इस अप्रोच पर दिखाना चाहते हैं तो ये बी अज्यूम कर लेते हैं। ओके, या आप स्मॉल डी भी अज्यूम करोगे, one and the same thing. मतलब आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो अब A by sine A is equal to D by sorry sine D which is equal to C by sine C which is again equal to 2r. Okay, अब ये आर इस ट्रायंगल का सरकम रेडियस होगा, not required for us. क्या यहां से दिख रहा है A is equal to 2r sine A, D is equal to 2r sine D and finally C is equal to 2r sine C. मतलब अगर हम अब A, B और C का रेशियो निकालना चाहें तो I can write A ratio B के जगह पर यहाँ D है, तो A ratio D ratio C will be equal to 2r sine A ratio 2r sine D ratio 2r sine C. आप ये 2r से 2r और 2r ratio है तो कैंसिल कर सकते हो। इंपॉर्टेंट क्या निकल कर आता है कि A ratio D ratio C will be sine A ratio sine D ratio sine C. Now this is very important. आप देख पा रहे होंगे कि ये तीनों एंगल हमको पता है, मतलब यहाँ पर हम लिख सकते हैं A ratio D ratio C will be equal to sine of A, A है 30, मतलब साइन 30, Ratio sine of D मतलब sine 90 ratio sine of C मतलब sine 60। Just take a look on it. I hope यहाँ तक बहुत आसान है, ऐसा लिखा जा सकता है। फाइन, वैल्यू बिठाते हैं। A ratio D ratio C will be equal to sine of 30 one by two, sine of 90 1, sine of 60 root three by two. Okay, केवल इनिशियल स्टेज में इसको समझना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन वंस आप इस पर कमांड कर लेते हो, I am 100% sure कि इक्विलेटरल के ट्रायंगल के क्वेश्चंस, uh, विद इन सेकेंड्स बनेंगे। I don't think कि you would need even pen to solve it. तो A ratio D ratio C will be one by two ratio one ratio root three by two. अब फॉर सेक ऑफ कन्वीनियंस अगर हम टू रूट थ्री से सबको मल्टीप्लाई करते हैं तो I hope इतना कैलकुलेशन आप समझ पा रहे हैं कि A ratio D ratio C will be, हम टू रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये रूट थ्री हो जाएगा, ये टू रूट थ्री हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा। Just take a look on it. I should write multiplying by two root three. पूरे को हमने टू रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, only for sake of convenience. Okay, just take a look on it. This is very important, very very important. यही सीखना था बस हम लोगों को। मतलब एक Equilateral Triangle पर किस तरीके से, आ, आप अप्लाई कर सकते हो साइन रूल, वो हमने कोशिश किया यहाँ पर दिखलाने का। अब अगर ए डी सी को आप रिप्लेस कर दो, इस फिगर में ए डी सी को रिप्लेस कर दो, तो ए के स्थान पर आप रूट थ्री लिख सकते हो। ध्यान रहे this is ratio. D के स्थान पर आप टू रूट थ्री लिख सकते हो और सी के स्थान पर आप थ्री लिख सकते हो। ओके, अब जो हमने कट सेक्शन यहाँ पर निकाला था Equilateral Triangle से, अगर हम वापस उसको यहाँ बिठा दें, ओके, I hope आप जान पा रहे हैं, ये चीज़ देख पा रहे हैं कि ये दोनों तो एक ही सेक्शन है, जैसा ये है वैसा ये है, दोनों एक दूसरे का रेप्लिका है। ओके, मतलब हम यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि this is two root three. जरा आप वेरीफाई कर लेना डायगोनल से, इस ट्रायंगल को यहाँ पर बिठा कर देखो तो ये टू रूट थ्री, उल्टे साइड पे भी टू रूट थ्री होगा, और यहाँ से यहाँ आप देख पा रहे होंगे रूट थ्री, सिमिलरली यहाँ से यहाँ आप देख पा रहे होंगे रूट थ्री, हेंस ये पूरा टू रूट थ्री। हम रेशियो की बात कर रहे हैं, have a look on it. ये भी जस्टिफाई हो गया कि Equilateral Triangle है तो तीनों साइड्स बराबर होगा, मतलब side will be two root three.
ध्यान रहे ये रेशियो है, तो जब ये रेशियो है तो क्यों ना हम इसमें एक एन लगा दें। That means equilateral triangle का साइड का ratio two root three N assume किया जा सकता है। साइन रूल अगर हम लोग यहाँ पर अप्लाई करें और जो लॉजिक से अभी देखे हैं, that means हम साइड बराबर two root three N assume कर सकते हैं। This is very important, take a look on it. Fine, hence we can conclude कि अगर ये एक Equilateral Triangle है तो ये side two root three N हो सकता है, टू रूट थ्री एन हो सकता है और टू रूट थ्री एन हो सकता है। और ये रहा परपेंडिकुलर या मीडियन या एंगल बाइसेक्टर या परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, और ये पॉइंट हो गया, let us suppose इधर आप इसको सेंट्रॉइड बोलो या ऑर्थोसेंटर बोलो या सरकम सेंटर बोलो या इन सेंटर बोलो, one and the same thing, ये चारों एक ही होगा क्योंकि Equilateral Triangle में ये चारों कोइंसाइड करता है। I should again repeat कि इस पर हम लोग पहले बात कर चुके हैं, प्लीज़ आप रेफर कर लेना। ओके, खास चीज़ ये होता है कि मीडियन डिवाइड्स, या I am very sorry, not median, centroid, centroid divides median in the ratio of two is to one. बात किए हैं इस पे भी, लेकिन फिर से बतला रहे हैं। मतलब यहाँ से यहाँ दो हिस्सा होगा और यहाँ से यहाँ एक हिस्सा होगा। लेकिन थोड़ी देर पहले हम लोग देखे थे कि ये पूरा का पूरा तीन हिस्सा है। This is your three N, ये पूरा का पूरा थ्री एन था। तो अगर थ्री एन को आप सब डिवाइड करोगे दो हिस्से में तो you would get यहाँ से यहाँ टू एन और यहाँ से यहाँ एन। ओके, that's all, अपना काम बन चुका है। अब Equilateral Triangle से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो बहुत आसान होगा। अब कैसे? ओके, तो अगर आप साइड को अज्यूम करते हो two root three N, okay, तो क्या आप कह रहे हो इन रेडियस, इन रेडियस तो इतना ही है यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो अगर साइड है टू रूट थ्री एन तो इन रेडियस है एन। अच्छा, सरकम रेडियस, सरकम रेडियस है टू एन। अच्छा मीडियन बोलोगे सर मीडियन तो ये पूरा है, मतलब this is three N. Angle bisector, तो बोलोगे थोड़ी देर पहले बात की कि जो जितना मीडियन है उतना ही एंगल बाइसेक्टर है, मतलब three N. Then you have median हो गया, एंगल बाइसेक्टर हो गया, एल्टीट्यूड या परपेंडिकुलर। फिर से आप कहोगे कि सर अभी थोड़ी देर पहले हम लोग डिस्कस किए हैं, जो एंगल बाइसेक्टर वही परपेंडिकुलर वही एल्टीट्यूड वही मीडियन, मतलब ये भी थ्री एन। अच्छा एरिया कितना होगा, तो एरिया का ट्रेडिशनल फॉर्मूला हम लोग जानते हैं for equilateral triangle, area is equal to root three by four A square. Prove कर चुके हैं हम लोग, इनिशियल लेक्चर्स आप देख लेना ज्योमेट्री का। अगर उसको अप्लाई करते हैं यहाँ पर तो बोलेंगे root three by four two root three N into two root three N, क्योंकि मेरा साइड तो यहाँ पर टू रूट थ्री एन है, फोर टू और टू कैंसिल हो गया, मतलब आज के बाद एक नया फॉर्मूला मिला three root three N square. This is very important, just take a look on it. Fine. अच्छा, हम लोग एक लेक्चर में यह भी बात किए थे कि x radius and in x radius for equilateral triangle is three times in radius, तो इन रेडियस एन है तो ये थ्री एन होगा। मतलब अब आप कोरिलेट कर सकते हो किसी भी क्वेश्चन में। I hope आपको ये पूरा रेशियो पता चल गया, तो इस रेशियो को आप कहीं भी कोरिलेट कर सकते हो। Just take a look. Fine. जैसे मान लो, मान लो एक बड़ा अच्छा सवाल बन गया, कहा if side of an equilateral triangle is ten root three, find x radius. एकदम एक लाइन का प्री का सवाल बन गया। आप देखिए side of equilateral triangle ten root three, हम जानते हैं two root three N is equal to side, okay, and this is equal to ten root three. Root three से रूट थ्री कैंसिल हो गया, टू से फाइव कैंसिल हो गया, मतलब फाइव टाइम्स टेन कैंसिल हो गया, तो एन is equal to five. अब ये N is equal to five का इंटरप्रिटेशन क्या है, मतलब आप स्वतः समझ गए कि एन रेडियस कितना होगा, पांच। आप स्वतः समझ गए सरकम रेडियस कितना होगा, दस। आप स्वतः समझ गए कि मीडियन या परपेंडिकुलर या altitude one and the same thing, angle bisector, ये सब फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन होगा। I don't think कोई कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं है। ओके, आप एरिया एक लाइन का कैलकुलेशन करोगे रूट थ्री, देख लो यहाँ पर three times root three into N square मतलब पच्चीस, that means seventy five root three. Fine, I hope बहुत आसानी से निकल सकता है। आपसे सवाल पूछा था एक्स रेडियस, ओके, तो एक्स रेडियस हम लोग तो बात कर चुके हैं, एन का थ्री टाइम्स होता है, मतलब जितना ये होगा उतना ही वो भी होगा, मतलब x radius will be again fifteen. Have a look on it. तो इस तरह से सवाल बन सकता है। नथिंग टू वरी अबाउट, ये तो बेसिक क्वेश्चन हुआ। हम लोग एक बड़ा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन के तरफ आने वाले हैं जो आपके मेंस में पूछा भी जा चुका है एसएससी में। Just take a look on it. जैसे एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपसे, अ, एग्जाम में पूछा जा सकता है, इनफैक्ट पूछा जा चुका है। मान लो एक Equilateral Triangle है, साइड दे रखा है टेन रूट थ्री, अज्यूम कर लेते हैं, और इसके भीतर में एक सर्कल बना हुआ है। Okay, shade somewhat like this. Okay, यहां एक और सर्कल बना हुआ है, यहां एक और सर्कल बना हुआ है, और यहां एक और सर्कल बना हुआ है लाइक this, और ये सब शेडेड है। ओके, ये मेरे तरफ से कंस्ट्रक्शन है to make a conceptual clarity. Okay, ये हम आपको दिखाने का कोशिश करें कि इसके भीतर में दो Equilateral Triangle है। ओके, या आप इस तरफ से देखोगे तो एक Equilateral Triangle यहाँ भी दिखेगा, और इस तरफ से देखोगे तो एक Equilateral Triangle यहाँ भी दिखेगा। फाइन, इस सर्कल का रेडियस निकालना बड़ा आसान है, I don't think pen भी यूज करना है। हम लोग सीखे हैं two root three N is equal to ten root three side.
तो एन तो फाइव पता चल गया। ओके, मतलब जो बड़ा वाला सर्कल हमको दिख रहा है उसका रेडियस पता चल चुका है, मतलब उसका एरिया भी निकाला जा सकता है। अब से चलो सवाल पूछ रहा है शेडेड एरिया का, शेडेड रीजन का एरिया, मान लो this is your question, fine. तो बड़े सर्कल का तो हमको पता चल गया। अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर कहीं तो इसका एक सेंटर होगा जिसमें ये वाला यहाँ से यहाँ तक एन होगा, ये यहाँ से यहाँ भी एन होगा, मतलब ये पूरा भी एन होना चाहिए। अब कैसे, तो हम लोग तो थोड़ी देर पहले बात कर चुके हैं कि ये पूरा का पूरा थ्री एन होता है। कब? जब ये टू रूट थ्री एन हो और ये टू रूट थ्री एन हो और ये यहाँ से यहाँ टू रूट थ्री एन हो और ये यहाँ से यहाँ रूट थ्री एन और ये यहाँ से यहाँ रूट थ्री एन। अभी हम लोग यही बात किए। ओके, मतलब ऐसा हो सकता है। तो एन तो फाइव पता चल गया। अब आप केवल इतने दूर को बाहर निकाल कर देखो, ये 60 डिग्री है, ये वाला पैरेलल लाइन है, मतलब ये 60 डिग्री और ये भी 60 डिग्री, मतलब ये भी एक Equilateral Triangle होगा। तो एक छोटा सा ट्रायंगल बाहर निकल गया कुछ ऐसा, ओके, जिसके भीतर में एक सर्कल है और ये वाला हाइट यहाँ से यहाँ तक है फाइव, देख सकते हो आप। अब ये फाइव कैसे है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक ये एन है, ये एन, एक और एन और एक और एन, कुल मिलाकर थ्री एन, मतलब इतना दूर एन है, तो इसको हम यहाँ पर निकाल दिए। फाइन, हम लोग बात किए हैं कि ये पूरा अगर थ्री एन है, लेकिन यहाँ पर तो फाइव के बराबर है, तो यहाँ एन का वैल्यू फाइव बाई थ्री होना चाहिए, और ये एन ही तो इन रेडियस है। Needs a high level of understanding, सब आप कनेक्ट करके देखोगे तब समझ आएगा। ओके, मतलब इस सर्कल का रेडियस भी हमको पता चल गया five by three, one third होगा हमेशा। ओके, मतलब अगर हम पूरा एरिया निकालना चाहें तो पहले बड़े सर्कल का एरिया हो गया pi into R square, R यहाँ पर एन है और एन का वैल्यू फाइव, तो कुछ ऐसा plus three times pi into five by three का square. This is your final answer, have a look on it.
ओके, अब बोलोगे सर क्या और भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन बन सकता है? सॉरी, जस्ट सॉरी। तो देखो आप, अगर मान लो एक लेवल और ऊपर चला जाता है एग्जामिनर और कहता है एक सर्कल यहाँ, एक सर्कल यहाँ, सिमिलरली एक सर्कल यहाँ, एक सर्कल यहाँ, और एक छोटा सर्कल यहाँ, और एक छोटा सर्कल यहाँ, और एक छोटा सर्कल यहाँ, और सबको शेडेड कर दे। Nothing to worry about, it's a cup of tea, कुछ भी नहीं है ये। ओके फाइन, पूछता शेडेड रीजन का एरिया। अगर ये वाला अप्रोच आपको पता है जो हम लोग आज सीखे हैं, चलो साइड वही टेन रूट थ्री मान लेते हैं, कुछ तो एग्जामिनर आपको एक ऐसा डेटा देगा जो थोड़ा सा कन्वीनियंट हो, तो हम कहेंगे two root three n is equal to ten root three, two से फाइव टाइम्स कटा, n is equal to five पता चल गया, मतलब ये वाला इसका रेडियस फाइव होगा, मतलब बड़े सर्कल का रेडियस फाइव, दूसरे सर्कल का रेडियस फाइव बाई थ्री और तीसरे सर्कल का रेडियस फाइव बाई नाइन। इसी अप्रोच से I hope it is very clear. कुछ नहीं करना है, pi into r square, three times pi into five by three का square plus three times pi five by nine का square, that's all. I hope कितना कन्वीनियंट हो गया अगर आप इस अप्रोच से बनाते हो तब। एग्जाम में एक और बड़ा अच्छा सवाल पूछा गया था, I would like to share with you all. बहुत आसान, एक हेक्सागोन और हेक्सागोन के भीतर में छह सर्कल था। ये डॉटेड लाइन हम बस सेक ऑफ कन्वीनियंस बना रहे हैं ताकि आपको थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो। एग्जैक्टली एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें कुछ इस तरह से छह सर्कल बना हुआ था, समवॉट लाइक this, और ये पूरा का पूरा शेडेड था। आपसे पूछा गया कि बताओ इसका शेडेड रीजन का एरिया क्या होगा।
ओके, हम लोग जनरलाइज करके बनाते हैं, साइड का वैल्यू कुछ नहीं अज्यूम करते हैं, हम लोग जनरलाइज करके बनाते हैं। तो जनरलाइज करके बनाते हैं तो चलो इसको इस साइड को ले लेते हैं ए, ये पूरा ए ले लेते हैं। अब ये एक Equilateral Triangle है जिसमें साइड ए दे रखा है, लेकिन हम लोग तो Equilateral Triangle का साइड जानते हैं टू रूट थ्री एन, मतलब हम कह सकते हैं two root three N is equal to A, तो N is equal to A by two root three, that's all, काम बन चुका है। और एन है क्या, तो इन रेडियस है, इन रेडियस है तो छोटे सर्कल का हमको रेडियस पता चल गया, और रेडियस है a a divided by two root three, और ऐसा कितना सर्कल है वहाँ, छः सर्कल है। कैसे, तो एक hexagon comprises of six equilateral triangle, that's all, कुछ भी नहीं करना है, आप इसको कैलकुलेट कर लोगे, फाइनल आंसर आ जाएगा। Okay, just take a look on it, fine. मतलब आप अगर एक एरिया निकालोगे तो pi into A by two root three का होल स्क्वायर, ओके, मतलब pi into A square by this is four into three, okay, मतलब pi A square by twelve. Okay, हम लोग यहाँ पर छः सर्कल को निकालने वाले हैं, तो six into pi into A square by twelve, ये कैंसिल हुआ टू से, this is pi by two A square. This is the beauty of geometry. Let me see whether it is on frame or not. हाँ, ओके, ओके फाइन। तो pi by two A square, तो डायरेक्ट आंसर आप निकाल सकते हो। हम लोग जनरलाइज करके कोशिश किए इसको समझने का। आई होप आज के बाद Equilateral Triangle का परसेप्शन थोड़ा बदल गया होगा, और आई अश्योर यू ऑल कि इस परसेप्शन से, इस विजन से, इस परसेप्शन से, ओके, Equilateral Triangle के क्वेश्चंस बहुत आसान हो जाएंगे। That's all for today, thank you.